हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। मेरे माता पिता और बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श, मेरे छोटे भाई बहन को ढेर सारा प्यार। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो morning के बज रहे हैं छः और उठ चुके हैं और उठते ही झाड़ू से ही शुरुआत होता है morning में हम लेडीज़ों का। तो बस वही झाड़ू दे रहे हैं पहले इस रूम में, तो जहां हम लोगों का सोना रहना होता है ज़्यादातर वहीं। और सृष्टि यहाँ पे सब्जी काट रही है और हम अपना झाड़ू उठा लिए हैं तुरंत उठते ही और सृष्टि को लगा दिए हैं कि सब्जी काटो, क्योंकि सब्जी वही काटती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि मैं काट लेती हूँ, नहीं तो वही काटती है सब्जी, वो ये सब करती रहती है। तब से मेरा बाकी का काम भी फिनिश हो जाता है, क्योंकि बिना नहाए नाश्ता पानी का काम जो होता है किचन का नहीं करते हैं। और आज झाड़ू का शुरुआत इसी रूम से शुरू कर दिए क्योंकि रूम बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था, देख सकते हैं। और कल शाम को मेला था जो कि ब्लॉग में हमने आप लोगों से शेयर भी किया था एकादशी का। तो बस बच्चे लोग कुछ ज़्यादा ही इधर उधर का सामान ला के खा पी के फैला दिए थे रात को। और प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी करिएगा। तो यहाँ पे किचन में भी आ गए हैं और यहाँ किचन क्लीन ही रहता है और शाम को धुलाई भी किया था, आपसे शेयर भी किए थे, क्योंकि आज है एकादशी तो बस इसीलिए पूरा मुझे <laughs> क्लीन ही चाहिए पूरा रूम। और किचन तो सबसे पहले मेरा क्लीन ही रहना चाहिए, नहीं तो सुबह उठते ही अगर किचन गंदा दिखता है तो बहुत ही बुरा लगता है, कोई काम करने का किचन का मन भी नहीं करता है। तो बस शाम को ही किचन अपना साफ़ सुथरा कर देते हैं, बस थोड़ा सा वही झाड़ू मार देते हैं। और यहाँ पे आ गए हैं बाहर, तो बाहर का भी झाड़ू लग जाएगा। और झाड़ू लगाने के बाद तुरंत ही हाथ पैर फेस धुलने के बाद मुझे चाय चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा आदत है। और चाय पीने के बाद जो भी बाकी का काम होता है मैं करती हूँ, जैसे कि चाय का बर्तन हो गया धुलना और जो भी छोटा मोटा काम है चाय पीने के बाद ही करते हैं। और ठंड में गर्म पानी लेते हैं, पर अभी हमने स्टार्ट नहीं किया है, क्योंकि पहले गर्म पानी ले लेते हैं, काम सारा फिनिश हो जाता है, फिर नहा धो के तो फिर से चाय पीते हैं। पर अभी वो रूटीन हम चालू नहीं किए हैं और गर्मी में बंद कर देते हैं गर्म पानी लेना। और यहाँ पे सनी के पापा बराबर ही लेते हैं, जो खाली पेट पानी लिया जाता है गर्म पानी, पर मेरा कोई वो नहीं रहता है पानी का, अभी मेरा चालू नहीं है, ठंड में लेते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं झाड़ू भी मेरा बाहर का हो ही गया है। अब यहाँ से कचरा उठाएंगे, रूम का कचरा अभी बाहर ही रखा हुआ है, सामने देख सकते हैं। तो बस कचरा उठाएंगे और ले चलेंगे, फेंक देंगे। उसके बाद से हाथ पैर धुलते हैं और चलते हैं किचन में। आप लोग भी चलिए और चाय पीजिए morning का।
प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट करिए, क्योंकि हर ब्लॉग में एक ही चीज़ मांगते हैं आपसे, आपका आशीर्वाद, तो वो भी आप लोग देने में कंजूसी क्यों कर रहे हैं? आपसे आपका आशीर्वाद ही तो मांग रहे हैं फ्रेंड्स। तो प्लीज़ अपना प्यार और सपोर्ट दे दीजिए, थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है फ्रेंड्स। गांव में ब्लॉग शूट करना आसान नहीं होता है और जाते हैं जब वहाँ खेत पे कटाई करते हैं, ब्लॉग शूट करते हैं तो थोड़ा अजीब सा फील होता है और समझ सकते हैं गांव वाले क्या क्या कैसे कैसे बातें करते हैं। तो बस इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सपोर्ट करिए, हमें भी आगे तक लेके चलिए, अपने प्यारी सी बहन को भी एक यूट्यूब के ज़रिए थोड़ा सा कुछ सपोर्ट करिए, मैं भी कुछ कर सकूं, तो बस इसीलिए आपसे थोड़ा सा रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स। और यहाँ पे चाय हमने चढ़ा दिया है अभी बिना शक्कर का, और सिंघाड़ा है क्योंकि आज है एकादशी और एकादशी के एक दिन पहले का जो मेला होता है वो कल था, और हमारे यहाँ एकादशी के एक दिन पहले का मेला लगता है। एकादशी के दिन व्रत रहते हैं लोग, तो बस उस दिन मेला नहीं लगता है इसलिए, और उसके एक दिन पहले ही मेला लग जाता है। तो कल बच्चे लोग मेला गए थे और एकादशी के दिन सिंघाड़ा और कंड हमारे यहाँ शाम को ऊख यही चढ़ाया जाता है और उस पूजा वगैरह होते हैं और उसको खाया जाता है। यहाँ पे फ्रिज के पास तार था तो वही फंस गया था थोड़ा सा। और मॉर्निंग रूटीन है फ्रेंड्स, सुबह 6:00 बजे से लेके 8:00 बजे तक का रूटीन है और ज़्यादा बड़ा ब्लॉग नहीं है, तो वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स। और अच्छी लगी तो कमेंट में बताइएगा कैसा वीडियो मेरा ब्लॉग लगा, कोई भी कमी हो तो आप कमेंट में बताइएगा, उसको मैं सुधारने की कोशिश करूँगी। तो देख सकते हैं बर्तन धुलाई हो रहा है।
को देख सकते हैं जूठन इस समय काफ़ी ज़्यादा बच जा रहा है, बच्चे लोग अच्छे से खाना भी नहीं खा रहे हैं और काम जब ज़्यादा पड़ता है तो हम लोगों से भी खाना नहीं खाया जाता है। तो बस वही समय काम ज़्यादा पड़ गए हैं तो मुझसे भी उतना खाए पिए नहीं जा रहा है और काम होते हैं तो थकान सा फील होता है, तो बस आराम ही करने का मन करता है। तो बस यहाँ जो भी जूठन था बाल्टी में डालने के बाद आ गए हैं, इसको मांज लेंगे और मांजने के बाद तो फिर वही चलेंगे किचन में नाश्ता पानी अपना तैयार करने के लिए, क्योंकि बच्चों को भी आ, स्कूल के लिए निकलना है और मुझे भी यहाँ से काम फिनिश करके जाना है खेत। तो बस इस सब को फिनिश कर लेते हैं फटाफट से, इसके बाद नहा के चलते हैं किचन में। और जो मेरे न्यू फ्रेंड्स जुड़ रहे हैं उनसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप बने रहिए साथ, मैं आपका रिटर्न कर दूंगी और आप कंटिन्यू बराबर आते रहिए ब्लॉग पे। और जैसे ही थोड़ा सा मुझे टाइम मिलेगा मैं आपका रिटर्न कर दूंगी, क्योंकि थोड़ा सा काम इस समय बढ़ गया है फ्रेंड्स, तो बस इसीलिए बिजी हो गए हैं थोड़ा सा। और मेरे जो रेगुलर के फ्रेंड्स हैं वो भी छूट जा रहे हैं, तो बस आपसे यही विनती है कि माफ़ कर दीजिएगा, थोड़ा सा काम बढ़ गया है घर का और आप ब्लॉग में देख ही रहे हैं। तो बस यहाँ पे नहाने के बाद आ गए हैं पूजा करने और पूजा करने का जो भी है थोड़ा सा ही क्लिप लिया है और यहाँ से फिर चलेंगे किचन में। तो मंदिर थोड़ा सा ऊपर हमने लगा दिया है तो बस ऐसे मुझे करके फूल वगैरह चढ़ाना पड़ता है। तो जो मंदिर है तो उसके अंदर बस दो ही हमने मूर्ति रखा हुआ है, एक विष्णु भगवान का है, एक माता दुर्गा का है। और यहाँ पे आज एकादशी भी है तो morning का पूजा ऐसे ही कर लेते हैं और शाम का पूजा होगा जो अगले ब्लॉग में आपको मिल जाएगा एकादशी का। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा ही जैसे हम डेली पूजा करते हैं सिंपल सा ऐसे ही कर चुके हैं और बाहर का जो जल चढ़ाते हैं जैसे वो हो चुका है और बस ऐसे धूप बत्ती दिखा के और चलेंगे अब किचन। बस ऐसे ही सिंपल से मेरा पूजा होता है morning का फ्रेंड्स और बाहर का पूजा फिनिश हो चुका था, जो भी जल वगैरह चढ़ाते हैं चढ़ा चुके हैं और यहाँ आ गए हैं किचन में। तो एक साइड हमने दूध रख दिया है उबलने के लिए और बाजू में वहाँ रखे हैं सिंघाड़ा ढक के और morning में ही चाय के टाइम ही आपको दिखाए थे तो अभी उसको नहीं उबालेंगे। और यहाँ पे इसमें मैं नमक, हल्दी और थोड़ा सा मसाला डाल के मिला रही हूँ। करेला है क्योंकि ऐसे पे थोड़ा सा कड़वा नहीं आएगा और प्याज का तड़का लगा दिया है हमने तेल डाल के, तो बस थोड़ा सा प्याज हमारा ब्राउन हो जाएगा। इसके बाद से इसको भी डाल के हम इसमें तल लेंगे और बस यही नाश्ता में बनेगा क्योंकि इस समय तो आलू वगैरह कम ही बन रहे हैं, किसी भी जो आलू मिक्स होता है किसी भी सब्जी में तो वो बहुत कम बन रहे हैं क्योंकि सनी के पापा को परहेज है आलू वगैरह जो भी है जो होता है शुगर का उसमें नहीं खाया जाता है, तो बस इसीलिए नहीं कम बना रहे हैं, नहीं बनाते हैं आलू का। और यहाँ पे करेला बन जाएगा तो थोड़ा थोड़ा बच्चे भी ले लेंगे और मैं भी नाश्ता कर लूँगी क्योंकि अब नहा के नहा चुके हैं तो बस नाश्ता करके जाएंगे और नहीं नहाते तो किचन का जो भी नाश्ता वगैरह का काम है वो भी नहीं हो पाता। तो बस ऐसे ही अपना फटाफट से कर लेते हैं क्योंकि बाहर का भी काम जब देखना होता है तो बस वैसे भी जो होता था नाश्ता का काम तो morning में हो ही जाता था, पर नाश्ता नहीं करते थे क्योंकि इतना सुबह मुझे कुछ खाने का आदत नहीं है। बस जैसे चाय मिल जाए और नहाने के बाद तुरंत आते थे तो चाय बनाते थे, पर आज नहीं बनाया है। तो यहाँ पे मेरा बन चुका है दो रोटी, तो पहले हम दे देते हैं सनी के पापा को, उनको दवा लेना है और पहली रोटी थाली में ही है देख सकते हैं, और उनके लिए लेके जा रहे हैं नाश्ता। और उनको देने के बाद तो फिर मैं भी बैठ गई हूँ। अभी बच्चे लोग भी इधर उधर कर रहे हैं अपना, क्योंकि अभी उनका टाइम नहीं हुआ है, अभी तैयार होंगे और पहले नाश्ता कर लेते हैं, इसके बाद से बच्चे तैयार होते हैं स्कूल जाने के लिए। और यहाँ सनी भी आ गया है, तो बस सभी बच्चे अब आ ही रहे हैं तैयार होने के लिए। तो पहले नाश्ता करेंगे बच्चे तो फिर इसके बाद से जाएंगे।
पढ़ाई के लिए। तो बस यहाँ पे मैं, मेरा नाश्ता हो गया, एक रोटी लेके बैठे थे और वो भी खाया नहीं जा रहा था। morning में आदत नहीं है इतना जल्दी खाने का और सृष्टि को डांट रही हूँ क्योंकि बच्चे जब इकट्ठा हो जाते हैं ना तो थोड़ा सा डिस्टर्ब भी करते हैं और इनका सृष्टि का और सौरभ का दोनों लोग को हमेशा ही चलता रहता है कुछ ना कुछ। तो बस देखिए अभी खाना खा रही है, कैसे कैसे कहाँ कहाँ उठ के खाना खाएगी। और देखिए नज़र उतार रही है, सौरभ सामने खड़ा है और थाली लेके आ गया, सौरभ यहाँ <laughs> बैठ गया। तो बस कैसे कैसे कर रही है और दोनों भाई बहन कैसे कर रहे हैं कि मेरे खाना में तू नज़र लगा रहा है तो वो बोल रही है कि मेरे खाना में तो बच्चे ऐसे ही करते हैं। और देखिए झगड़ रहे हैं दोनों। तो मैंने आवाज़ को म्यूट कर दिया क्योंकि अगर ऐसे चालू रख, रखते तो आप लोग हँसते हँसते वो हो जाते। और मैं अपना काम कर रही हूँ क्योंकि लोगों के चक्कर में अगर पड़ो ना तो पड़े ही रह जाओ। तो बस यहाँ पे देखिए सृष्टि अपना खाना रख के फिर से कुछ ढूंढ रही थी। सौरभ गया रूम में तो अपना ढूँढने लगी बैग में आके और फिर खाना खाएगी अभी। तो तीन बार में उठ उठ के लड़की खाना खाती है और ये लोग बहुत ही, इन लोगों पे मैं ध्यान नहीं देती हूँ, ज़्यादा डिस्टर्ब कर देते हैं और अपना करते रहते हैं, फिर चुप भी हो जाते हैं। नाश्ता करने के बाद आ गए हैं किचन में। किचन थोड़ा सा जो आटा वगैरह गिर गया है क्योंकि मैं चौका नहीं लगाती हूँ रोटी बेलने के लिए, बस ऐसे ही काउंटर पे ही बेल लेते हैं और इसको फिर अच्छा सा क्लीन भी हो जाता है। और यहाँ पे उस टाइम तो गंदा <laughs> लगता ही है, पर मुझे ऐसे ही आदत है। और यहाँ देखिए आठ बज चुका है और मेरा जो भी काम था किचन वगैरह क्लीन हो गया है। और दोपहर के लिए मैंने लंच के लिए भी सब्ज़ी बना लिया है, पर अभी दाल और चावल बनाना है लंच का। और आटा थोड़ा सा अभी मुझे रखे हुए हैं, वही आटा का रोटी सेक देंगे। सनी के पापा चावल नहीं ले रहे हैं तो उनको रोटी चाहिए। और यहाँ देख सकते हैं आ गए हैं खेत में, क्योंकि काम जब फिनिश हो जाता है तो फ्री रहते हैं। अब बस कोई टेंशन नहीं है, बच्चे लोग चल गए हैं पढ़ाई के लिए और मैं आ गई हूँ यहाँ खेत पे और सब कुछ मेरा फिनिश हो चुका है। जो भी था आप लोग देखे ही, झाड़ू बर्तन वगैरह जो भी होता है morning का काम, पूजा पाठ करके नाश्ता बना के खा के बच्चों को दे के और सब कुछ अपना फिनिश करके आ चुके हैं। और यहाँ पे धान का कटाई मेरा आधा हो चुका है। अब बस जो अब थोड़ा बहुत गिरा हुआ दिख रहा है ये अच्छे से पका नहीं है तो बस आज ये लास्ट है, फिर इसके बाद से बंद कर देंगे। दो तीन दिन के लिए, चार दिन इसको छोड़ देंगे। देख सकते हैं अभी काफ़ी हरा दिख रहा है ऊपर का जो, तो फिर ठीक हो जाएगा, पक जाएगा तब काटेंगे इसको। से आने के बाद फ्रेंड्स नहाने के बाद तुरंत, क्योंकि नहाना पड़ता है और हाथ पैर में खुजली होने लगता है अजीब सा, तो बस दोपहर का लंच हमने तैयार कर दिया है। सब्जी हम बना के ही गए थे, बस दाल और चावल ही बनाए हैं, आटा भी रखा है। सन के पापा अभी आए नहीं हैं, आ जाएंगे तब रोटी बनाएंगे। और हमने कहा वीडियो का एंड भी कर लेते हैं और चलिए यहीं पे वीडियो का एंड करते हैं। और प्लीज़ चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स और सपोर्ट करिए। और अगर सब्सक्राइब कर लिए हैं तो प्लीज़ वेट करिएगा, हम आपका रिटर्न भी कर देंगे।
और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ। और अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक और फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। Thank you, bye bye video देखने के लिए।